प्रेंड वेलकम टुलपीटग दॉटकों बहुत बार होता है कि हमारा पीची चलते-चलते बंद हो जाता है तो ऐसे में क्या करें या फिर ऐसा होता है कि हम चालू कर रहे हैं आपका CPU चल रहा है पर डिस्प्ले नहीं आ रहा होता है तो क्या प्रावलम्स होते हैं देखिए डिटेल जनकारी देंगे हम आपको इसके बारे में और कैसे आप ठीक कर सकते हैं यह भी जनकारी देंगे यहां पर आपको सामने दिख रहा है यह फ्रेंट पैनल सी प्यू का और बटन रहेगा रिस्टार बटन रहेगा और दो यहां पर यहां पर यूज़िक के के बेंस होंगे और दो माइट के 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 बन रहेंगे इसके अंदर हम देखें यह से बॉक्स को केबिनेट बोला जाता है जो बूखय का वाक्स भाइगा इसे केबिनेट बोलते है यह शक्री पैनल को लेगे तो आपको अंदर इस तरह दिखाए देगा यहां पर निचे यह आप का रहेगा SMPS यहां पर processor fan लगा रहेगा नीचे आपका मतरब बोडर रहेगा और यहां पर यह wires cable है तो देखते हैं क्या होता है अब नीचे देखेंगे यहां पर नीचे 2 RAM का slot है इस बोडर में यहां पर यह processor fan है इसको हम निकालेंगे यहां से खोल के ठीक है और इसमें power supply का अलग रहता है तो आप इसकी power supply खोल लेंगे यहां पर से यह 3-pin power supply है तो 3-pin power supply आप निकल लेंगे इसे 3-pin power supply है अब यह आपका SMPS है इसको भी आप निकल सकते हैं main power supply है यहां पर से तो main power supply आप यहां से निकलेंगे इसे यह 24 vibrale रहेगा ऐसे करके आप इससे निकालेंगे यह पर से यहां पर इसमें पेंच लगे रहते हैं तो आप इस इस से निकालेंगे यहां पर से, power supply, main power supply आप यहां पर देखे हैं, और यहां पर आप fan देख रहे हैं, यदि यह fan चलेगा इसका मतलब आपका UPS सही है, ठीक है, यहां पर आप नीचे देख रहे हैं, back panel में, यह दो PS2 के port होते हैं, यह आपके 2 VJ port होते हैं, यह आपका LPT port होता है, और यह आपके यहां पर कोई भी यूएसबी के जैक होते हैं यहां पर आपका आपका प्रिंटर यूज़ के ज्याद था लेकिन आप वो फिल्टर नहीं आता है ठीक है तो इसको हम देखते हैं निकालके आप यह यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर से भी आप ऐसे निकालेंगे यह पैन के इसाफे लगा होता है आप पैन देखर करके लगाएंगे ठीक है यह पैन देख रहा है आपको इसे लगाएंगे यह दो ब्री होते हैं एक नॉर्थ बीज यहां पर आपको बगल में दिख रहा है प्रोसेसर आप ऐसे खोलेंगे यहां पर प्रश्टे इस यह दिल लगा है इसको पकड़के ऐसे पीछे खीचेंगे और इसे उपर करेंगे पीछे उपर तक लाएंगे ऐसे फिर आप इसे नॉर्मली उठाएंगे अराम से बिल्कुल अराम से यह है आपका प्रोसेसर ठीक है इसी को बोलते हैं माइक्रो प trading oncp3,p4,job कोकोर और लेखेंगे और आपका i-corp में भी आता है ऐसे ठीक है इसके बाद। इसे आप चिक कर साफ कर इसकी उपर एक लगाया जाता है कं जू खूल करने के लिए पेश्ट लगाते हैं और इसको आप देखके कोने में में एक स्लॉट नहीं होगा ऐसे दिखक करके आप ऐसे इसको वापस रखेंगे यह बिल्कुल फेट हो जाएगा ऐसे ही ठीक है और वापस आप इसको ऐसे दबाएंगे और इसके वाद ऐसे प्लिक कर देंगे ठीक है यहाँ पर आप रहें लगाते हैं दो रहें का स्लॉट रहेगा रहें काट दोनो तो जब आपका PC करना बंद कर दें चालू हो और बंद हो जाए इसका मतलब है कि आप प्रोसेसर खोलेंगे यापका PCS लगाएंगे एक बार फिर्स्टे को रखेंगे और कूलर यानि कूलिंग का सिस्टम यानि आपका फैन काम करना चाहिए ठीक इसके बाद यह कुछ रिजिस्टर लगे हैं यहापर यह आपको एक बैटरी दिख रहा होगा यहापर इसको बोलते हैं CMOS CMOS बैटरी यह क्या होता है आपका पासवर्ड और टाइम को अपडेट करने के लिए यूज़ किया जाता है ऐसा होता है कि जब कभी हम PC बंद करते हैं और चालू करेंगे तो सही टाइम दिखाता है तो उसका गार्ण यह है कि यहाँ से वो टाइम बैकप और पासवर्ड का ब लगाएंगे ठीक है तो दो रिजन्स होते हैं PC के बंद होने के पहला तो रिजन है कि आपका रह्म नहीं सही से लगा हुआ और दूसरा रिजन है कि आपका बंद हो जा रहा है यदि चल करते तो वह आपका प्रोसेश ही ठोरा ठीक है करेंगे यहां पर आपको दिख रहा है यहां पर आपको दिख रहा है यह आपका केवल है यह इसको आप बोलते हैं यह प्सक्राय के अंदर आप देके और जी डॉर्गा है और इसके अंदर आपको देल पालो जरेंगे इसे पिन को देक्राराइणार अज्टर्कन है तो यह फ्री हो जाएगा रैम और आप जालो हो याटनी सीप़्ीय चालू को रख प्रण चाहत रहो तो आप रहां निकालेंगे उसको साफ करेंगे रग दिए ठीक है उसके बाद यह भी बंद रहा जा रहा है चालू करके तो क्या करेंगे प्रोसेसर पर ह ten श Schools नहीं हो रहा है ऐसा करकश कर लेंगे ठीक हैं दू kepada दे ठीक है यदि हमारा प्रोसेसर का प्रब्लम है प्रोसेसर हीट हो रहा है तो क्या करेंगे आप एक बार चेक करेंगे कि जो पोर्ट आपने लगाए हैं USB और PS2 के यहां पर तो वह आप सही से लगाए इसमें केवल पूरे USB के पोर्ट दिये गए हैं और यहां पर आप देख पा प्रब्लेट नहीं आता है तो आप इसको एक बार चेक करें कि आपका की बोड के जगें की बोर और मॉस के जगें मॉस लगा हुआ है दोनों कलर अब में दिख रहा है आपको तो माउस और कीबोर दोनों में पर कलर दिखा देगा तो आपका लमेश करके लगाएंगे ठीक ह हम इसको वापस set करेंगे देखियो इसको यहां पर रख लेपास में ठीक है यह केबल है आईडी का यहां पर देखके लगाएंगे यहां पर देखके लगाएंगे यह आपको यहां पर नोच बना हुआ है तो यहां पर भी एक नोच खाली होगा तो हम ऐसे देखके उसको ऐसे लगा देंगे कि ठीक है और दूसरा वाला पार्ट आप यहां पर लगाएंगे यह देखतर के ऐसे यहां पर कि ऐसे लगा देखके इसको आप ऐसे करेंगे दूसरा अब आप वापस रायम लगा देंगे और यहां पर आप इसे फिट कर देंगे फिर इसके बाद में पार सप्लाई आप यहां पर 40 पिन का देंगे ऐसे करके और 4-pin power supply आप इसके बगल में रहेगा वो भी आप और 4-pin power supply देंगे ऐसे करके यानि आप वापस सारी cables और port वैसे ही sit कर देने जैसे आपने पहले sit किया था ठीक है यहाँ पर भी 4-pin का power supply आप देंगे hard disk में ठीक है beautiful simply दूसा ले लेगी यहाँ इसके बाद भी आपको किसी तरह का problem होता है तो आप हमें कमेंट करें और बताएं थैंक्यू फा वाचिंग कर दो एंक्राइब कर्मार साइब टॉसा चाराब करेंगे ले नहें लेखसे हैं